Good morning everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 250 पर आ जाइए UPPCS के लिए। और इस टेस्ट में फोकस करेंगे हिस्ट्री के प्रश्नों पर। चलिए स्टार्ट करते हैं, तीन सेकंड का टाइम मिलेगा, अपना भी सोचना कि आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। लिच्छवी गणराज्य निम्नलिखित में से किस राज्य से, किस राज्य में स्थित था, बताइए। लिच्छवी गणराज्य जो है, जिसकी कैपिटल थी वैशाली, बिहार में स्थित था। ठीक है, तो लिच्छवी गणराज्य बिहार राज्य में स्थित था। उसकी राजधानी वैशाली मुजफ्फरपुर जिले के बसाड़ नामक स्थान पर थी और यह बुद्ध काल का सबसे बड़ा तथा शक्तिशाली राज्य था, लिच्छवी गणराज्य। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसे श्रेणिक के नाम से भी जाना जाता है? किसको जाना जाता है श्रेणिक के नाम से? महापद्मनंद नहीं है, शिशुनाग भी नहीं है, अजातशत्रु भी नहीं है, बिंबिसार। तो हर्यक वंश के शासक बिंबिसार को श्रेणिक उपनाम से भी जाना जाता है। इसने अंग नरेश ब्रह्मदत्त को हराया और अंग को मगध में शामिल कर लिया था। पाटलिपुत्र मगध की राजधानी किस शासक के शासनकाल में बनाई गई, बताइए। इंपॉर्टेंट है पाटलिपुत्र, पूछ लेते हैं इसको कई बार। पाटलिपुत्र मगध साम्राज्य की राजधानी किस शासक के शासनकाल में बनाई गई थी? Udaybhadra, option number B. तो हर्यक वंश का शासक था उदयभद्र या उदयन, ठीक है। तो उदयभद्र उदयन एक ही बात है, लेकिन वहाँ पर कुछ भी पूछ सकता है। पाटलिपुत्र की स्थापना की थी और पाटलिपुत्र मगध साम्राज्य के केंद्र में पड़ता था, इसलिए उदयन ने या उदयभद्र ने इसे मगध की राजधानी बनाया था। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। आलमगीरपुर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु घाटी का स्थल है ये। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यूपी का है, ठीक है। हिंडन नदी के किनारे है ये, हिंडन। तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल हिंडन नदी के किनारे आलम अमलगी अलमगीरपुर, ठीक है। देखिए कहीं कहीं इसको आलमगीरपुर, कहीं अलमगीरपुर लिखा है, उत्तर प्रदेश में स्थित है, अलग अलग एनसीईआरटी में। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस हड़प्पाई स्थल से एक मानव अस्थि पंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पंजर प्राप्त हुआ है? कहाँ से?
देखिए, बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हुई हैं मोहनजोदड़ो से। उसी में जो है एक ये भी है, मानव के कंकाल के निकट एक बकरे का कंकाल प्राप्त होना। तो मोहनजोदड़ो हड़प्पाई स्थल से एक मानव अस्थि पंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पंजर जो है वो प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो से कांस्य की सजीव मूर्तियों में भैंसा और भेड़ की मूर्तियां हैं। मोहनजोदड़ो से कलश समाधान भी मिले हैं, ठीक है, जिनमें पशुओं, मछलियों, चिड़ियों की कुछ हड्डियों, आभूषण, राख, कोयला तथा मृदुभांड के टुकड़े आदि प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस वेद में आहुति या बलिदान संबंधित सूत्र समाहित है, बताइए। देखिए, कई बार पूछा जाता है कि बलिदान किसमें, ठीक है, यज्ञ किसमें, संगीत कहाँ से, ठीक है, और जादू टोना, ये सब का वर्णन किस किस में दिया है, ये अलग अलग पूछ लेते हैं। तो बलिदान और आहुति है यजुर्वेद में, ठीक है। यज्ञ में भी तो एक तरह से आहुति दी जाती है ना यज्ञ में। तो देखिए, यजुर्वेद एक कर्मकांडीय वेद है, इसमें ही आहुति यानी बलिदान संबंधी सूत्र समाहित है। और संगीत किसमें? सामवेद में। अधोलिखित किस बौद्ध ग्रंथ में राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का उल्लेख है? राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का उल्लेख किस बौद्ध सिद्धांत में है? दिघ निकाय, ऑप्शन नंबर ए। तो बौद्ध ग्रंथ दिघ निकाय में राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का उल्लेख मिलता है। अब बताइए, दिघ निकाय का हिंदी अनुवाद निम्नलिखित में से किसने किया है? दिघ निकाय का हिंदी अनुवाद राहुल सांकृत्यायन ने, ऑप्शन नंबर बी। तो दिघ निकाय का हिंदू अनुवाद राहुल सांकृत्यायन ने किया था, सीधे सीधे याद रखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, समरादित्य कथा का संबंध निम्नलिखित में से किस संप्रदाय से है? समरादित्य कथा जैन संप्रदाय से। तो समरादित्य कथा का संबंध जो है वो जैन संप्रदाय से है। इसके अलावा जैन संप्रदाय से संबंधित अन्य ग्रंथों में कुबलय माला और तिलक मंजरी आदि हैं। ये इंपॉर्टेंट है दोनों, कुबलय माला, तिलक मंजरी, जैन संप्रदाय से संबंधित ग्रंथ। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। सर सर एडविन अर्नोल्ड की पुस्तक, पुस्तक का नाम है द लाइट ऑफ एशिया, निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ पर आधारित है? बताइए, ललित विस्तार या दिव्यादान या सुत्त पिटक या अभिधम्म पिटक?
ना तो ये सुत्त पिटक पर है, ना ही अभिधम्म पिटक है, ना ही दिव्यावदान है, यह है Lalit Vistar, option number A. तो सर एडविन अर्नोल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तार पर आधारित है। इस ग्रंथ में बुद्ध की जीवनी का वर्णन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। ऋग्वैदिक काल में कोई नियमित भूमि कर नहीं थी, क्योंकि बताइए, ऋग्वैदिक काल में कोई नियमित भूमि कर नहीं थी, क्या कारण था इसका? क्या लोग एक स्थान पर स्थायी रूप से नहीं बसे थे? सरकार इस संबंध से अनभिज्ञ थी? लोग भूमि कर देने के आदि नहीं थे, या फिर राजा को भूमि का मालिक नहीं समझा जाता था? यही है, राजा को भूमि का मालिक नहीं समझा जाता था। तो चार वेद से, चार वेदों में से ही एक वेद है ऋग्वेद। तो ऋग्वैदिक काल में कोई नियमित भूमि कर नहीं था, क्योंकि राजा को भूमि का मालिक नहीं समझा जाता था। ऋग्वैदिक समाज जनजातीय और समतावादी समाज था। भूमि की संपत्ति के संचय के आधार पर सामाजिक विभाजन मौजूद नहीं था इसमें। क्वेश्चन नंबर बारह है, बालखिल्य का संबंध निम्नलिखित में से किस वेद से है? बालखिल्य का संबंध किस वेद से है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद? बालखिल्य देखिए ऋग्वेद से है इसका संबंध। अब है क्या बालखिल्य? देखिए बालखिल्य का संबंध ऋग्वेद से है। बालखिल्य नाम जो है, बालखिल्य नाम के मुनियों का आकार अंगूठे के बराबर माना जाता है। ठीक है, मुनि थे मतलब लोग थे बालखिल्य नाम के। एक व्यक्ति थे दक्ष और उनकी पत्नी क्रिया। दक्ष और क्रिया से उत्पन्न हुई थी एक पुत्री, उस पुत्री का नाम था सन्नति। ठीक है, इस सन्नति का जो विवाह हुआ था वो क्रतु नामक ऋषि से हुआ था। अब इन दोनों दंपत्ति से, सन्नति और कृति से साठ हजार बालखिल्य नाम के पुत्र हुए थे, साठ हजार, वो भी छोटे-छोटे अंगूठे के आकार के। ठीक है, अब इन पुत्रों को या इन मुनियों ने या इन मुनियों ने इन पुत्रों ने या इन मुनियों ने कश्यप के पुत्र कामना यज्ञ में भाग लिया। ठीक है, कश्यप नाम का कोई दूसरा व्यक्ति है, ठीक है, वो पुत्र कामना के लिए यज्ञ कर रहा है, तो उसमें भाग लिया इन साठ हजार बालखिल्य मुनियों ने, इन मुनियों ने जिनको बालखिल्य कहा गया। अब इस समय जो है देवराज इंद्र ने बालखिल्य मुनियों का उपहास किया, किया होगा, छोटे-छोटे अंगूठे के आकार के होंगे साठ हजार। इससे रुष्ट होकर इन बालखिल्य मुनियों ने एक दूसरे इंद्र की उत्पत्ति की कामना की थी। बालखिल्य मुनियों के वरदान से ही महर्षि कश्यप के यहाँ गरुण का जन्म हुआ। ठीक है, और महर्षि कश्यप कौन? जिस ये वाला कश्यप, जिस कश्यप, जो कश्यप पुत्र कामना का यज्ञ कर रहा था, जिसमें शामिल थे ये साठ हजार अंगूठे के समान बालखिल्य। ठीक है, तो बालखिल्य क्या है आपको पता चल गया होगा। इससे आगे की जानकारी आवश्यक है नहीं UPPCS के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस शासक, किस वंश के शासकों द्वारा भूमि अनुदान का प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है? भूमि अनुदान का प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य, ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न। इसका उत्तर है सातवाहन वंश। तो सातवाहन वंश के शासकों के अभिलेखों में भूमि तथा ग्राम दान में दिए जाने के अनेक उल्लेख जो हैं वो प्राप्त होते हैं, गांव दान में दिए जाने के। भारत में भूमि अनुदान का प्राचीनतम अभिलेख साक्ष्य सातवाहनों के समय में ही मिलता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। चोलकालीन चित्रकला के साक्ष्य निम्न में से किस स्थल से प्राप्त हुए? चोलकालीन पुहार, तंजोर, उरेउर या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। चोलकालीन चित्रकला तंजौर से। तो चोल कला में वास्तुकला एवं तक्षण कला के साथ साथ चित्रकला का भी अत्यधिक विकास हुआ। इस युग के चित्रकारों ने मंदिरों की दीवारों पर अनेक सुंदर चित्र बनाए हैं। अधिकांश चित्र तंजौर स्थित बृहदेश्वर मंदिर की दीवारों पर उत्कीर्ण मिलते हैं। यह चित्र प्रमुखतः पौराणिक धर्म से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। चोल प्रशासन में उदासीन वार्यम किस विभाग से संबंधित था? उदासीन वार्यम कौन सा विभाग था ये? नौसेना विभाग नहीं था, न्याय विभाग नहीं था, उद्यान विभाग नहीं था, ये था विदेशी विभाग, विदेश विभाग, विदेशी संबंधी विभाग। तो चोल प्रशासन में उदासीन वार्यम का संबंध विदेशी संबंध विभाग से था। इसका काम विदेशियों की देखरेख करना था। तो हिस्ट्री के ये पंद्रह प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर दो सौ पचास तक पहुँच सकते हो।